हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। Department Of School Education की तरफ से परमानेंट vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। लगातार जो है नए विज्ञापन आ रहे हैं सरकारी नौकरी के, जितने भी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी होते हैं बिल्कुल आप लोगों को सूचना वीडियो के माध्यम से जल्द ही दी जाती है। 23 जुलाई को एक और नया विज्ञापन जारी किया गया है। पिछला वीडियो आपने देखा होगा, लोक सेवा आयोग की तरफ से vacancy आई थी, हरियाणा लोक सेवा आयोग की तरफ से, वो भी परमानेंट सरकारी नौकरी की थी और ये भी जो है बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी का नया विज्ञापन है। इसमें पे स्केल जो है काफ़ी अच्छा रहने वाला है, 30,000 से लेकर 1 लाख तक जो है यहाँ पर रहेगी salary. अदर अलाउंसेज जो है यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से भी मिलेंगे। फीस भी ज़्यादा नहीं है एप्लीकेशन करते वक्त। आयु सीमा में छूट बिल्कुल आरक्षित वर्ग को दी गई है। जनरल कैटेगरी की यहाँ पर आयु 21 से लेकर 38 वर्ष रखी गई है। तो चलिए फटाफट से जो है नोटिफिकेशन देख लेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर कैसे अप्लाई करना है, क्वालिफिकेशन क्या कही गई है, सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट की vacancy है। तो सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देती हूँ। नोटिफिकेशन 13 पेजेस का है। पे स्केल 30,000 से 1,10,000 तक है। पे बैंड 4, ग्रेड पे है 13,300। आयु सीमा में छूट जो है यहाँ पर बिल्कुल कैटेगरी वाइज दी गई है। 21 से 38 वर्ष यहाँ पर आयु रखी गई है, जिसमें 5 साल की छूट S C S T candidate की, ओबीसी और एमओबीसी कैंडिडेट की जो है 3 साल की छूट है, यानी 41 ईयर तक। पीडब्ल्यूबीडी 10 साल की छूट है। इसमें नंबर ऑफ पोस्ट vacancy है 159 पदों पर। पे स्केल जो है आप देख रहे हैं काफ़ी अच्छा है और इसके साथ में जो अदर अलाउंसेज जो हैं स्टेट गवर्नमेंट के तहत जो है टाइम टू टाइम मिलते ही रहेंगे। vacancy जो है यहाँ पर असम पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से है। इससे पहले vacancy Haryana public service commission की तरफ से थी। एडवर्टीजमेंट नंबर ध्यान में रखना है fifteen oblique two thousand twenty four. तेईस जुलाई को ही ये भी नया विज्ञापन जारी किया गया है। वीडियो लगातार देखते रहें, नए विज्ञापन बिल्कुल सरकारी नौकरी के आ ही रहे हैं। सबसे पहले आप लोगों को पोस्ट दिखा देती हूँ। Lecturer pre service teacher education में 55 vacancy हैं। असामीज़ में 5 पोस्ट हैं, मैथमेटिक्स में 8 पोस्ट हैं, साइंस में 8 पोस्ट हैं, सोशल साइंस में 12 पोस्ट हैं, फिजिकल एजुकेशन में 5 पोस्ट हैं, फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन में 7, आर्ट एजुकेशन में 4, उसके बाद जो है 16 पोस्ट हैं lecturer in service education, field interaction and innovation coordination में। लेक्चरर डिस्ट्रिक्ट रिसोर्स यूनिट में 50 पोस्ट हैं। तो अलग-अलग सब्जेक्ट में vacancy है। लेक्चरर, उम, प्लानिंग एंड मैनेजमेंट में 10 पोस्ट हैं। उसके बाद जो है curriculum material development and education में 10 पोस्ट हैं। लेक्चरर वर्क एक्सपीरियंस में 10 पोस्ट हैं। लेक्चरर एजुकेशनल टेक्नोलॉजी में 8 पोस्ट हैं।
ये सभी जो है पदों पर vacancy है। क्वालिफिकेशन जो है इसमें क्या मांगी गई है, तो जिसमें आप अप्लाई करेंगे मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए 55% मार्क्स के साथ में, एमएड आपने किया है और नेट या स्लेट या पीएचडी, इसमें से जो है एक चीज़ आपने क्लियर की हुई हो, ठीक है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या लिखा है कि जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, the candidate must be an Indian citizen as defined in article 5 to 8 of the constitution of India and must be permanent residence of Assam. Assam के जो परमानेंट रेजिडेंस हैं वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है आप लोगों को अपलोड करना होगा एक copy valid permanent residence certificate की, जो कि असम गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया गया है। तो बाहरी राज्य के कैंडिडेट इसमें बिल्कुल भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ध्यान दें। स्टार्टिंग date जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन की 29 से स्टार्टिंग है जुलाई से और 28 अगस्त तक रखी गई है। एप्लीकेशन फीस जनरल कैटेगरी की भी ज़्यादा नहीं है, 297 है total. S C S T O B C M O B C की 197, वीपीएल की 47 है, पीडब्ल्यूबीडी की 47 है, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन फीस है। कैसे अप्लाई करना होगा, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक ये रहा और बाकी जो है इस वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल ही जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप लोग अप्लाई कर सकें। सबसे पहले जो है आप लोगों को वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद ही जो है अप्लाई कर सकते हैं। यदि अप्लाई करेंगे तो नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ेंगे और उसके बाद ही जो है अप्लाई करना होगा।